ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। श्रीमद्भगवद् गीता साधक संजीवनी अध्याय 10 श्लोक संख्या 27। उच्चैश्रवस अश्वास अश्वासनाम विद्धि माम मृतो अद्भवम ऐरावतम गजेंद्राणाम नराणाम च नराधिपम। घोड़ों में घोड़ों में अमृत के साथ समुद्र से प्रकट होने वाले उच्चैश्रवा नामक घोड़े को, श्रेष्ठ हाथियों में ऐरावत नामक हाथी को और मनुष्यों में राजा को मेरी विभूति मानो। समुद्र मंथन के समय प्रकट होने वाले 14 रत्नों में उच्चैश्रवा घोड़ा भी एक रत्न है। यह इंद्र का वाहन और संपूर्ण घोड़ों का राजा है, इसलिए भगवान ने इसको अपनी विभूति बताया है। हाथियों के समुदाय में जो श्रेष्ठ होता है उसको गजेंद्र कहते हैं। ऐसे गजेंद्रों में भी ऐरावत हाथी श्रेष्ठ है। उच्चैश्रवा घोड़े की तरह ऐरावत हाथी की उत्पत्ति भी समुद्र से हुई है और यह भी इंद्र का वाहन है, इसलिए भगवान ने इसको अपनी विभूति बताया है। नराणाम च नराधिपम, संपूर्ण राजा प्रजा का पालन, संरक्षण, शासन करने वाला होने से राजा संपूर्ण मनुष्यों में श्रेष्ठ है। साधारण मनुष्यों की अपेक्षा राजा में भगवान की ज़्यादा शक्ति होती है, इसलिए भगवान ने राजा को अपनी विभूति बताया है। यहाँ वर्तमान मनवंतर के मनु को भी राजा मान सकते हैं। इन विभूतियों में जो बलवत्ता सामर्थ्य है वह भगवान से ही आई है, अतः उसको भगवान की ही मानकर भगवान का चिंतन करना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।